मा, मेरी मा, मा, मेरी मा इश्वर को मैंने देखा रही, देखा है तुमको मेरी मा आख खुली तो देखा तुझे ममता पिलाई तुने मा, मा, मेरी मा मा, मेरी मा, मा, मेरी मा, मेरी मा ममता कसागर आचल में तेरे तूने दिया है जीवन दान तू जो नहीं तो सुना है जीवन अब ना कटेगी एदिन एरा दुनिया में मा का दु जा न कोई मा के सत बस कुछ पल की बाद मा, मेरी मा, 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 हेलो फ्रेंज माइसल्फ फ्लिम डारेक्टर स्निग्धा मुखर जी हम बच्चे जब भी बड़े हो जाते हैं अपनी माबाप से सब कुछ ले लेते हैं उनकी धन दौलत प्रापर्टी उनकर खुन चूस चूस के बच्चे लोग बड़े होते हैं और अपने माबाप को फिर प पुराने कपरे की तरहा और बुड़े माबाप असहाय कुछ कर भी नहीं पाते तभी यह स्टोरी का नाम है मां के साथ कुछ पल कुछ पल कब नमस्कार आजकर के दौन में सब कुछ पदर गया है पहनना खाना पीना जीने का तरीका बात करने का तरीका जो नहीं बड़ना है वो है हमारे बाबाप का हमारे लिए प्यार यह ऐसा रिष्टा है जो किसी भी हालाप में नहीं बदरता है हमाने मन में भले हमारे माबाप के लिए भावनाइं बदल जाए विकिन हमारे माबाप के मन में हमाने लिए भावनाइं कभी नहीं बदलती इसलिए तो माबाप को भावान कहा जाता है गौर कहा जाता है खुदा कहा जाता है एक मान नौन मैने अपने वच्ची को पोख में पालती है, उसे जनम लेती है, अपना गुर्फ पिलाकर उसे नया जीवत दान लेती है, अपने सुख की चिंता नकर, रात रात भर जाप कर, इमाया से, इमंता से उसे पालने की कोशिच करती है, इमाया करने की कोशिच करती है, उसे खिलाती पिलाती है, पढ़ाती लिखाती है, उसे पढ़ा करती है, और फिर बड़े दोने के बाद, कि ये बच्चे अपने माबाब को प्यार और इज़त देते हैं, जिसके वो फ़कदार है, कि वो अपने माबाब के लिए वो सारी जिम् के लिए किया है आईए देखते हैं आज की कहानी में मा के साथ कुछ पल एक कहानी एक मा और उसकी बेटे की है एक आम कहानी एक सची कहानी मैं हूँ डॉक्टर देवाशिष नहां मैं भी इस कहानी में छोड़ा सा किर्दान निभादा हूँ पंचु तिवारी का तो आए हम सम तुम तो मेरे दुकान चोड़ तर आगी इंट ले तो अरे मैंने तो नहीं रोका क्यों उस दुकान में कीम्ती कपड़े मिलते हैं इसलिए अरे अच्छी चीजे लेने जाओगे तुम तो महेंगी मिलेंगी ना और वैसे भी मुझे छोटी मोटी दुकान से शॉपिंग करन चीजे लो तो अच्छी लो परना लो ही वाता है जिन्दगी में चीजे और कपड़े इनके लगवे कुछ लो और कुछ विष्टे होते हैं जिनके प्यार और जजबात को हम पैसों से नहीं खरीच सकते हैं तुम आपे तुम्हें क्यों बता रहा है तुमारे बाद अच्या अच्छ तुम्हें पता है इस दुकान का अड्रस में नियुक्तन नुश्किलों से निकाला तब जाकर मुझे ये दुकान में एक बाद तो अच्छी है इस दुकान में न मेरे बच्चे के दुरा पुजा के सारी शच्टिन पर दो यह आधो दिधा अच्छी आधोल डिए कृक्न की आधोच अ नित्यमों अच्छी देख़ी के साथAg प्राइस करूंगी उसका भी कुछ सक नहीं देती है बुडिया जब देखो अपने मैंगेजर से यह खुद फोन करवाती रहती है सोचा तब आश्रम में भेजने के बाद वड़ा जैल का सास रूपी पर कहां क्या बोल रही हो तुम मुझे मेरा फून दो अरे कुछ कहा होगा उनको और वो बोल रहते हैं कुछ अर्जन कामे करके बात करे दो अंके साथ ओप्लीज, कोई अरजन पर सिकाव नहीं है, संगे तुक इसे बात करने का, नहीं तो को जा रहे हैं, कुछ नहीं है, कुछ नहीं होगा, बुझे यह लेदो, मुझे बहु लेदो, मुझे बहु लेदो और मैं तो हूँ नहीं भापना उनके पास नमसे, फोन भी तो बात कर सकता हूँ मैं मुझे फोन दे दो, इस फोन दो ओ प्लीज, कोई अर्जन परचन की समझें, यह सब बहाना है उस गुडिया का सिब तुम से बात करने के लिए कुछ नहीं को कींती सारी चाहिए हो मैं पहले से बता वह मैं उनको कोई कींती सारी ने दिपाऊँगी बोल दे ला उनको, ऐसे ही बहुत खर्चे है और अ मुझे इक कांची मरम सारी चाहिए, मैं कब से नहीं से माग रहे? वही पिंचले साबै माघ उत्तुमे नहीं दिलाया अब तुम दिलादेना हिस्सा गुझे क्या, क्या भोल रहे हुए तुम्हे बहुत तुम्हे समझ मैरा तुम क्या ब बोल गही हो मां आम उनसेरी मिन दें उनके जौ किससे बात रहे को मैं तो chili अशेरी वहोर Kit तो कैसी तुमसे सारे चीज़ें के वाले हैं? एक नमपर की नम नयकिन कुई नहीं? मेरी मा नयकिन कुई? कुछ सुशन कुरो पाप कर रहे हो तुम पाप हाँ? मैंने आज तक तुम्हारे मा के बारें कुछ गड़क है कपी? ओ प्लीस मेरी मा को बीश में मतलाओ उन्हें अच्छे से आता है कि अपने जमाई को इज़त कितना देना है बराबर जानती है वह तुम्हारे की तरह नहीं कि हर समय अपनी मा का ही गुदगान करता रहता है बस मेरी मा को यह हो गया मेरी मा को वह हो गया और तुम्हारी मा आती थी मेरे पास, मेरे बेटे के लिए कर दे, मेरे बेटे के लिए वह कर दे, मैं क्या हुँ नौकर लगियू इस गर में, अरे इतना ही प्यार था अपने बेटे से तो क्यों करी शाथी, अपनी गोध में बिठा के रख लेती? जी निन गंदी सुचे तुमारी क्या पके जाने हुँ तुम चुछ तो सुचो क्या बोल रही हो तुम शरम तो गोलो धोना विचादी मेरी मां हर चीज चुप चाप सहे रहे कोई और मां ते न तो तो पता चलता की गैसी साथ कैसे होती है अर मेरी मा सब चुप चाप सहे ही क्या कनुछ निये में तुम्हारी मां कुप आचल में बिठा कर रखना चाहती थी और मुझे मेरे पती का प्यार मुझ पर तेकर न सुब चलन increasing तो बुरी तरह से कुछ बी बखे जाती है तो अब कब लेकर रहा दुब्हे परिशानी किया है वो हर बाद तुम्हारे हेल्प करना चाहती है के हल्प करना भी गुना है ओ है हल्प वो है वो है नहीं थी सब रॉंदाओं संच कि मेरी मान ने मुझे सब अच्छे से संझा गए तुम्हारे एसी डॉट्चर से मां को बचाने के लिए मैं मां को दुददाश्टम पेजा ता कि कम से कम वहां जाकर तुम्हें परिशान न कर सब अच्छा अगर तुम्हें लगता कि मैं इसमारी इशाओब पर नाचने बाला तो यह कभी नहीं हो सकता है अच्छा अग्छ तुम्हें कप कितना गुज देना और कैसे समालना है और इचे से आओ और अभी ज्यादा मुद बोला ना तो पुलिस टेशन जाकर कम्प्लेंट करोंगी तुम्हारी फिर अच्छे से समझ में आजाए ना क्या बोल रहे हो तुम्हें अग्छा तुम्हें अग्छा तुम्ह उगलादा सोक्रा है तुमारा अरह Yeah ऐए पुस चैरे का प्रका टो रंची उड़गे है दर्ली की कोई बात पी तस ऐसे ही मेरी बांके रो उच्छ ने होगा और देगुना आज मैं शॉपिंग करेती तुन अच्छा मोड है में इना प्लीस तुसे स्पॉल मन परोंगे आपकर बिल्कुल सही का जिन्होंने पैता किया, गोज में खिलाया, पाल पूसकर बढ़ा किया, बाद में वही बच्चे बड़े होकर अपने मापा को एक कचले की तरह एक अन्वांटिज चीज की तरह निकाल कर बाहर पिखते थे, मुणकर देखते भी नहीं कि वो कैसे है, जिन्ना है कि मर गया है एक टोछावर प्वैद भी एक है, बाद में पिले एक है, बाद में था को एक है प्रदूसर निकाल पिले बच्चे पोच्चे बिच्च का इज्ड़ी आंगे है लेकिन थीरी बता है। वजी जो आप तरम दूमने कि एपके घा कॉसिशक चाहीं। अजी सभरे है शींगरे सफोगातर गर्स में। कि अब बोले गहाए विर न प्रीम भाद नहीं हुए इस पर दुगा पुछा देखनी पाये अश्रेगा अन्टी इस वर दुगा बचा देखनी पाये मैं आठाओ मैं आपिल को प्याहरा है तुरों मैं तुर्का पुझे सेले मा मेरी मा मा मेरी मा मा मेरी मा मा मेरी मा इश्वय को मैंने देखा नहीं देखा है तुमको मेरी मा आख खुली तुर देखा तुम्हें नम्ता पिलाई तुने मा मा मीरी मा मा मीरी मा माम मीरी मा क्या हो गो चलो अरे क्या हो गया मूर्ति की तरा बैट्टो हिल्वी जी पारे है अबनी माँ को बोल दिया ना कि इस बार की पूजा में में उने कोई साड़े वाडी में जेख पाऊंग उज अब ही बत्ला पुर्चा लोंगा पागल लोगे अभी तो आये शौपिंगर के क्लुपिंगर कर लागा हागा है तो तुम्हारी मा का फ२ आया तो तुम्हें अभी क्या भागणा पड़ेगा क्या माताशिरी पूं्ही पॉन किया तो लाडला भागा हबागा जाएगा उंकी सिवामा यहां लेकिन पेले मेरी अमा को साड़े सेके जागां तक्ष्दि मौत के गड़ी जहां से कोई लौकर नहीं आदा तुम भी क्योंने चम्दा दू आपन और यह भी कोश शादी है जो रोज थोड़ा थोड़ा करके मर रहा हूं मैं रोज तुम खुट चूस्ती हो मेरा इमाह ने भी कैसी औरत मेरे गनेबान दी यह लो साड़ी अरे अभी कार लेकर जाओगे तो रात का खाना के अपनी मा की गोद में बैठकर खाओगे हाँ पहले साड़ी देखे हो फिर जाना अर्य करते हैं एक बात दो है अर्यूपिंग नाज सालिब हो गई मां की सारी में भाद अच्य में बिली माना बड़ी खुश हो जाएगी हाँ मैं जाए पुलता आँ भार में जाहे माँ अच्छो मैंने फोन पहले लेकर बैड में डालियागा, परना ये वही के वही मुझे दुकान में छोड़के फिन मां के पास भांचागे। मुझे बाफ कर दें तुमा। मैंने सब सुन जिया था। शुष्चागे था। मैंने सब छोटे बच्चे जो है गुटे खुठीयाग, सब ठीका हमें क्या आप्टरदाइमा झालियागा आजाओ। थैंक यू। थैंक यू थैंक यू भरि मच्छ। हमें ये शात बश्रो और मुझे भी कुछ रखो अपना यह जो घर है हमारा आंगर छोटे छोटे चुटे विप्टा नियों से फुजरा जरिये यह अपनी दभी पूपक है हाद इसाद अब पूपक है जो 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 पर बनेशों के साद़ गट की चाहिना श्रागा मौज क्या हुतक है जो जो जोटी की जो जो जोटी दो जो जोटी आपका है जो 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 जोटी कोले जोटी चाहिन पहुत कैसे नहीं एक पहुत एक बात कहूँ, आपके बहु पड़े लिखी है, सुन्दर है, बहुत अच्छी है, मगर एक बात कहूँ, बुरावत मन्ये का, कहूँ, लड़की सुन्दर होना, पड़े लिखी होना अच्छी बात है, लेकिन अभी देखना है, उसका मन कितना सुन्दर है, एक बात कह रहा देखे, मैं क्या बोल रहा हूँ, जिसके साथ जिन्दीगे पर आपको चलना है, आपको रहना है, उसका सोभाप और करेक्टर सुन्दर होना बहुत जरूरी है। बहुचो है, वो पढ़ी विखी है, बॉर्डर है, बहुत गुसु है। अचो देखे, मेरा परिशन है, ताप दाज के लिए रोज पे उतर निम और दर के लिए दर के बाहर रहेगा, दर के बाहर रहेगा। अच्छे से हमारा रिष्टा है, अच्छे से आगे बड़ेगा। अच्छे से अच्छे से अच्छे से आगे बड़ेगा। अरे भगवान करे, आपके बभु वैसे ही हो जैसाब चाहती हो, जैसाब सपना देखती हो, लेकिल मैं बात कह रहा हूं, कहूं। आपको पर्वत्य आउंटी के बारे मालूम है ना? हाँ, वो, उस्वे बैट मैं आजी सब्सक्राइब पैचाहता। अरे हाँ, वो ही बाला आउंटी, आपसे मिला था मैंने? क्या हुआ उप्णा? बुरा हाल है आउंटी, आपको मालूम है उनका साथ क्या हुआ? उनका बेटा शादी क्या ना? तो शादी के बाद क्या हुआ? उनका बहु, उनका बारे में दिन रात चुगली करते-करते यारी कि बेटे के कानों पे चुगली करते-करते अरे सुनिये तो सही! पहले अलग करने के लिए कोशिश किया उसका बात क्या हुआ मालूम है? उनके सारे प्रपर्टिस सिग्नेचर जाली करके सब हरब लिया और लेके मेरा बिद्धास्रम में फेक दिया पहले तो थोड़ा बहुत खर्चा देते थे आजकाल तो खर्चा ही नहीं उठा रहे हो लोग उनका सारे खर्चा मैं अपने बिद्धास्रम से उठाता हूँ बिचारी आँटी रात दीन रोती रहते है आँटी और अपने बेटे पोथी-पोथी को वियाद करते रहते है अरे आजकाल एई ट्रेन चल रहा है शादी के बाद तो नया घर मतलब बेटे और बहु अलग घर में रहने लगते हैं और माबाब को से दफेक देते हैं ते रस्ते में या तो बिद्धास्रम में बुरा मत मनें अरे मैंने ऐसे कब कहा अंटी कितना सालों से आपको मैं जानता हूँ यह आपके जैसा सांस मिलना कोई भी बहु के लिए आशिरवाद है मालू मैं लेकिन अंटी कुछ लोग रहेंगे तो आपका बहु का कान भरेंगे और आपकी घर में जाहिस सी बात है मतलब आग लगाने के लिए कोशिश करेंगे और ऐसे किसिस में ज्यादा से किसिस में क्या होता है मालू मैं लड़की बाले की माबाब भी यह सब चीज करते हैं और एक कुछ नहीं दामात का अपनी काबू में रखने के लिए कोशिश करते हैं बैस मतलब आपकी बहु आपसे डरने लगेगी वो खुद का मतलब खत्रा में शूस करेंगे आपसे जाहिर सी बात है आपको भी दास्रा में भेज देगी यह सब चल रहा है अंटी अप बुरा मत मानिये लेकिन आपसे आपका साथ ऐसा ना हो बहुत सही चाहता हो मतलब आपका साथ बाहर के तुष्मन से तो आप लड़ सकते हैं जिन धर के तुष्मन से मैरी पासुन भाइस घरी उनागित को पहचानने ही पाई गुस्सात है मुझे आपने आपने गिन आती है मुझे मुझे तो विश्वा सही होता आज कल कि ये बच्चे अपने बीडी की कहने पर अपने माबाब के साथ ऐसे वकाव कैसे करते हैं ये बीडी के पुलाम मन के डर डर के जिन्दगी में पाते हैं सच कहें तो ये अपने साथ सुसु के सामया का मजूद बेज देते हैं और आपको बुड़े माबाब को भुल कर साथ सुसु कर गुलाम बन जाते हैं अब किसे भी विद्धार्शन भी गाईए ऐसी भ्यानक कहानी आपको सुनने मिलेगी जहां बच्चों ने अपने माबाब को रास्ते पर भीग माँने के छोड़ दिया हैं जहां कुछ बच्चे तो अपने माबाब को भीग कर लेकर रास्ते पर छोड़ देते हैं भीग माँने के लिए दरदर की ठोकर खाने के लिए यह जवानी काम करते करते अपने बच्चों को बढा करने की कोशिश करते हैं उन्हें अच्छी परवरिज देने की कुर्शिश करते हैं और फिल यही बच्चे बड़े बड़े की बाद उनकी साही पॉपर्टी अपनाम रिखाके उन्हें रास्ते पर छोड़ देते हैं भी दिख बंगने की लिए नुक्री फैमिली अभी फैशन बोचुके है लेकर इसमें इन गुजोर्गों की कोई जगर दे है यह सिफ यह जेनरेशन की दे है इसलिए तो इतने विद्धाश्रम खोड़े है विद्धाश्रम एक ऐसा घर जहां ये असहाय बुड़े माबा अपने बच्चों की घर से निकाले जाने के बाद उनकी जिन्दगी से निकाले जाने के बाद दो वक्ती रोटी, एक छट और कपलों के तलाश में यहां कर आश्र लेते है हर सास बुड़ी नहीं होती है हर भूबी बुड़ी नहीं होती कुछ बाबाब तो ऐसे होते हैं तो अपने बच्चों के साथ बड़ी हसी कुशी से दोस्तनकों के साथ जिन्दगी मुआते हैं अमरिका देवी भी अच्छी सांस थी उन्हें अपने बेटी के लिए मन पसंद बहु भी लाई तेकिन उन्हें क्या मानू था यही बहु एक दिम उन्हें अपने ही घर से बहा निकाल देगी अमरिका देवी अपने बेटे से मिलने के लिए जिन्दगी भर तरजती रही वो बेटे से मिलने के लिए बार बार दोहार प्रगाती रही नेगे उनके बहु ने आखरी सास तब उनसे मिलने नहीं अमरिका नेगी अपने बेटे से मिलने के लिए रोटी रही तणपती रही वाकर का चलब जी देखिये वाकर मनने के बाद बेटा उससे मिलने आ रहा है अरे परमिश्यर आप आगये आपके लिए ही हम लोग इंतिजार कर रहे थे अब बहुत लेट हो गये दास हसकर तो कल सुबहे होगी क्योंकि अभी तक बहुत लेट हो चुकी है आपके हमाद आप में आपके सनका अगये दुनेगफ़े हैं आपक तो अच्रों को अच्छ मांके आपके लिए को अजए हुआ है उट एष्ट गालाँ प्रश्म देड़ान अपनी लिए जब ने मारके आखरे अखरी बगत ते अपरी सास इस नास्तर में सात ने था में आपको आपके माँके कवने में ले जाता हूँ और आप चाहे तो आज की राग वहीं पिता सकते हैं दिल खुलकर अपने माँ के साथ वक्त पिता सकते हैं लेकिन दुखकी बात यह है कि अगर आप थोड़े पहले आये होते ना तो कमसर बहुँ आपकी बात सुन सकती है वो भी अपनी बात मन खोरकर आपसे कह सकती है लगेर अब तो वो थेर हो चुकी है तो मारी कोई भी बात सुन नहीं सकीगी लेकिन फिर भी आप अपने दिल की तसरली Pasal निकर लीजिक और हम वो जब बुड़े हो जाते हैं उन्हें विद्धास्रम या तो रस्ते में कच्र की तरह फिक देते हैं अब रोने से क्या फैदा आपके आसु पोचने के लिए देखने के लिए आपके मामी वापस नहीं आएगे अरे मैं जानता हूँ आपके बीबी के बारे में रोमिता जी के बारे में लेकिन आप तो उनके बेटे हो ना जिन्हों ने आपको जनम दिया जिनके वज़े से आपका एग्जिस्टेंस है आप वो बुरे होगे बीमार होगे पुछते ही भूल गए बिस इस भरे साट देखो बटाओ अपने बीबी से प्यार करना अचा है उसकी इज़त करना अचा है लेकिन उसका गुलाम मन के उसके कहने पर अपने मापब को घर से बाहर निका देरा ये तो सही नहीं है ना बीबी अच्छी लाम ना कोई जिन्दिक की जहता है तो मेरी जिन्दिक तो वैसे तो तो को जाए दो जाए जाए आखरी बार बात कर लेजिए बहुत तक्लीफ सहा है उन्होंने लेकिन अब देखो कितनी शांती से सो रही है अब कोई भी तक्लीफ उन्हें जो नहीं सकती अब बहुत अच्छी आउरत थी तुम्हारी माँ मुझसे कितनी बात ही करती थी मुझे अपना भाई मानती थी वो परवश्र बेटा एक बात कहूं मैं बहुत गरीब इंसान हूं लेकिन अपनी माँ को कभी ऐसे रास्ते पर नहीं छोड़ता अपनी छोटी से कुटिया में उसे रख लेता लेकिन तक ही उसे कभी कोई तक्लीफ नहीं बेटा कोई के माँ अपनी इच्छा से अपने बेटे को छोड़कर आश्रा में नहीं आती उसे मोचपूर किया जाता है या उसे धक्यमार के पाहाँ निकाल दिया जाता है मैं तुम मां कर दो कर दो कि अच्छा मैं जलता हूं कल सुभेव तुम्हाने मां के अंतिष्टी है लोगों का इंदसाम चिताम लकडीव सब तैयारी करने है तुम बैठकर अपने मा से बात करो उनकी आत्मा भी भी अभे भी इस कमरे में है पिंदान के पहले मुद्टी नहीं मिलती ना तुम बात करो अच्छा मारे मुद्टी ना शुथ्ट करोसे ने तुमारे मुद्टी ना बजाए अच्छा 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 मारे मुद्ट एक लोगों करो घुदें कि अब भर नसी पेडा हो जुआ है आखरी सास के पर एप विदी का गलाँ मुझे रहा है और से इंगे मुझे नहाँ कर रहे है मा नॉक से आया है गहोगों गुय जाया है मैं माँ हुम तेबा हहाँ हमें जहीं सुट सती क्यों रहा है से वा क्यों किया है साथ क्यों मेरे शादी सर्भाए उस उस दारें के साथ हम अच्छी दिन दो अख्रेगें जी रिते सिंदगें नहीं राजाविटा में गलोत्य उफ्रेगें तुम मेरे एकलोते ओलाद हो ऐसे हैसे मैं तुम्हेरा अकेले खोड़ के चले सहतो है साथ है अंच्छे पढ़ेगी कि नगागी के साथ हुमारा शालीakah मेरे म उदि न्या कन बूद या मेना गर अंगल इं Susi《 origin kl, Lim . और शायद लिए सुख मेरे किसवत में लगए किसवत कदोश मत दोबाई गल्की हमारी है अब पहले देन से घुमिता को उत्रा संपे चढ़ाया इसना संपे चढ़ाया कि अपो संप चढ़ते ही बैड़ गेड़ा नहीं बिला है वह है सावे जड़ नहीं तो सकती कि मैं उस्त मेरे लिए एक मा की जगे बना दोगी है और नहीं बनावाई है यह अपसी है बार बार किसमत को दोश मत दोश किसमत का नहीं है कितने पुश देह था है यह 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 कुछ तुरी कुछ दिखते थी बशानी मैं मैं पुरा दिर दोड़ता था आको दोगे राते थी बढ़े खुप जाए थी तक नहीं बड़ी पुटोने अपसा दिघ है और ठीन कहां चेने मैं मैंने को तो समुंत मते जादेदेए और किमें तने वसी गड़ते तुरी कुछ सा ह दरेतेए और फिर में बेल में आपितां पे पुमारत की माँ केना तर अजी से लोग सbor पीभें में असाा किर 안ागे है माहाँ हिंछ पीवाँदि भी शूर भी आगे मा பुल पो कारणे अ माह माहे चाद्र फिरे की जिताना एक एकनल Beim दाने ज्लिडानी ऑया आ के एकनल शुकत्र गाला हे मगण हो झाल στα मात लगात अगल मदर कि आ आजय हर राठीनों दुझेए, चुग में वहां हो और सब्सक्राप राहा है पालेकों , दूद्नग कोई , क्या राठीन करना , तक पृ N95 क्या पाल रूंच बीमिच वाहिशन और कोई यह नहीं कि अगे वेकर प्टकस की बुड़िया मर गए, बजकी कहने वाली यह कहें, कि परमेश्वर चाटर जी की मा, रादरेंगे चाटर जी की पदी, रोमिता की सास में, और मेरे पुल्दे की इंदा की स्वारिस में हार गए, ऐसे ही मेरा प्रिया करोंगे, और थोड़ी ही दिर में सब मा के साथ भी तुम्हारे आखे लिपने, हमेशा याददे की ने होना है अच्छा, पिस इतने खाईशे में कूलिकरोंगे ने, जाओ पनाओ बंगना में आपको कितना मिश्की आपको कितने को अपादे है अगार म अपको कितने बादे राकाल का मगरापक वाल गान दाना ममा ने कहा था कि आख से आख यह निकल गए हो तो तु मेरा लाजना बाबु है ना मेरे जिगर कट पुड़ा हाँ मैं हमेशा के लिए दिगर्थिया पड़ता है उसे मिले मिला कैसे देसे इसलिए तुमसे में जड़ी आई क्या क्या सूचा था तुमसे में लगी बार अपने बोलने के लाने के लिए सूचा लेकिन अभूजा इसे दूर जाना पर लिए दादे माभी अभी अभी तरफ आप आयो आप तरिच्छ चली जाओंगी आम आपको पही नहीं जाने के आप यहां रखोंगे मामारे साथ आप रोखी रेव दादी माँ आपको पही तक्रीफ होता हमें बश्चा आपके में हमेशा तुमारे असरोगे तुमारे दिल में तुमझे याद करोगे ना मुझे याद करना है आप हमको परियो की बाहर मैं शुदाया करते हैं अपके करना परिय साज को कि मुझे प्रॉमिस करते हैं तुमझे याद करोगे ना इस अब दो रोके नहीं अब गे क्या अदे करें राव के साले ती बजे हो फोल ममा हमारी जादी मा वापस आगई है आपने बताया क्यों दोई हमारी जादी मा देर पे आपरासर वापस आगई है अब मैं अपनी डादी मा से देख सारे कात्य दरूँगा फोल खेलूँगा और कहानिया सुनूँगा सब्सक्राण देख रहे हों आपके नहीं मैं सब्सक्राण डादी मा यही थी आपको देखके नारासों पे चली गई होगी आपने बहुत सताते हो आप बुरी होगा मा डादी मा पहाँ चली गई डादी मा डादी मा अंगे चुचाट सोजो परना गालते कसके थपड़ लाओंगी ना अपने गुवायां से डादी मा दादी मा किया ना तू चो पारी भी कियो और आपकर के वाकस सोजो कोई है यहां पर चलो दस हो जो डादी मा काहाँ चैनल तू हलो किदर हो राद बाद के आपनी मां की कुल में बैखते माले अपनी मी बच्चे क्या रहे के नहीं उनको बोड़ देना कि वो मेरे बेटे से धूर रहे है दो तूमको पोल दो तुमको खरब हो गया आप कभी तुमसे बात नहीं करेगी कभी तुमको फोन नहीं उठाएगी वो तुम निश्चिन तो जो बोड़े बच्चे सो जेगे वो तुमको आवे तक के लिए कर दो कोई केम निखने कर दो आप मेरी बड़ा अभी दोया में नहीं रहे गया चली गई है को और मरे वो इंसान कभी चल कर गर नहीं जाते आप अब मुझे दगा गमिता कि तुम सच में पातल हो चुकर पूरी तरीकसे पातल हो चुकर अब मेरे गवने कौन है अब के सच में किसी से बात कर दा मैंने कुछ सुना है तुम्हारी माहां का मन्दी के बास नहीं है अच्छान अबाके चाहिए लिष्टना कभागे उत्रना करो अधिम्हेरी मार की बारे में अपनी सास के माईवें पाद कर रहे तुम चिलाओ मत मुख्डे समझे अभे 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 डरने वाला नहीं रोगा तुम्हें कर ने पुलिस में जाओ औरू तो दुम्हारी बुचे नहीं भूचे मेरी ना टॉचे किना टॉचर किया कितना सहा है मेरी माद है तुमारी गुटाइगी से नहीं कुचो कहता है रहा है वह चुप-चाप सुड़ो और चल की देकलो वहां से पैसे एक अपनी नहीं के बास चाहती पिश्टे शेयर बुरे गुर्णारी मुझ पे आओ तो तुम उब बखे जा रहे हो तुम अच्छा तुम अब मुझ पे कुपन चलाओगो तुम अपनी गुलाम निये व्यार तकना कम अपनी देमेट्स मरा हो, यह तुमारा पती हूँ हु अपती के सामने किस तरह बाद करता तुम जात पता रहे हैंड़ेका धने के लिए ने के अपनी पाति प्सकितर पात करते आओटोर यहां रहे हैंगा प्रब्राइबर्प्राइ दें। प्रभ्राइबर्स थारी की जुझे अव्रप्राइबर्स युझे करे वो सब्सक्राइब आर रहा क्योंस के आर तो टौन में! अब चींटा मत केजिए मेरी मान सम्मान की रक्षा दीजागे हाँ आपके सास जाते जाते एही कहा कि वो अपने मर्जी से यहाँ पर आई है आपके बेटे उनके पूते से बहुत जागा प्यार करती थी लेकिन दुपने तो कहा था कि माम में दादीमा तेट पर आपके अपके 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 मैंने दादीमा को देखा और उनसे बात भी की मैंने बहुत बुलाया मगर वाप बस नहीं आए क्या बात कर रहो दादीमा उपसे मिलने आई थी हरी चाल कमें बात कर दूने अच्छी यठी तो किस थी अच्छी शायद बैटा आ चैनल का थी हिसके शायद प्लागे लिली तमसी के लिए प्री एकिन ही आपके अपके अब्सक्रण मैंने दादीमा को बहुत मिश्या पाच जाना है प्लीन मंभी मुझे जादी मां तो पास ले चलो जो उन्हें देखना है अच्छा मैं आप लोग जाए आपके सांस से मिल लीजिये और ये बच्चे को भी साथ पर लेके जाएए चो बिटा कितने जीन हो गए दादी मां की कोज में पैटा नहीं दादी मां को पोलर में पुछ से बाट देखने के लिए पापा तुम्हाली दादी अब तुम्हें कभी पात नहीं कर भाएंगी कभी नहीं पाएंगी तुम्हें मुझको उनके साथ बैढ़ना रहे पाणिक है लिए प्रकष को अग्यों के बायकर कि हमारी अपनी दादी मां कभी अवर्य का a पापा कि पापा बताना हमारे दादी मां सोख ही रही है अंकि बार बार एक बार तुम्हाना बन दो तुम्हें दिखने रहे तुम्हारे दादी मां मर गए अब को तुमसे नहीं बात करेंगे नहीं बोलेंगे मर गए? कैसे ममा? नहीं अब जूट पोड़ो हमारी दादी मां जिंजा है मुझको पता दादी में या आना नहीं चाहते थे इसमें इतना रो रहे थे हमारे दादी में रोते रतो मर गए मुझे सा भी आदे ममा तुम पापा के साथ कितना जवड़ा कर गए थे दादी में मुझको छोड़के दाना नहीं चाहते थे लेकिन तुम्हें दोर्दस्यां भेज दिया और हमारी दादीमा मर गए। तुम बहुत बुरी हो ममा, तुम्हारे बड़क सा हमारे दादीमा मर गए। तुम बहुत बुरी हो, गंदी हो, तुम्हारे बड़क सा हमारे दादीमा मर गए। मुझको छोड़के चली गए, अपको कभी वापस नहीं आया थी मैं बहुत बूरी हूँ, गंदियर नहीं तुम्हें पता है कि तुम्हारी दादीमा के कितने खर्चे नहीं आपन हाँ इस संसार में कितनी काम है, कितनी अशान्ती है, कितना जंजट है तुम्हें समसेे पाइप速 है, कितना आंसे अपनी का उनunci मैं पाता के थे पाता, कितनी अशनी प्हाया vetके दीमाई कितनी अपना न真的ैं ये अदिर है मैं आपने धने वाभा प्या कितनीortal देनी algúnsilुण मैं मेरा या नहीं जर्को पी depरते पुष्टे, बोल ना इसका चवाब तुम्हेरे मां अच्छी से जए पैकी तुम्हें ठीके फिर जब ममा की उमर जाएदी और मैं बड़ा जाओंगा तब मैं भी मेरी ममा को इसी आश्ण में रख़ूंगा फिर तुम्हें आराम से रहना तुम्हें को इंक आर्ड नहीं करना पड़ेगा सही कहा बटा सही कहा मेरे इकर्म ने पीछे आगे क्या हो गया ये मेरे आटों किसा भीच मोदिया मैने अपने कर्मों का मेरे इकर्म मेरा पीछा करें मेरे इक्या कर दिया अप्लाब अप्लाब और नगोड़क तो शायर तुमारे आसों से तुमारे कुछ आप तुनजात हुआ मेरे दुमार को तो क्यों नषादी से रहने पिए दिया तेमिंचाने कुछ भी हो जाया उनक्या प्रिच्छा में प्रिकर कर देह रहोंगा श्याहिक से मेरी माँ क्यारब का उश्रादी लिया है श्यमास करनो माँ ये जिंदी की करनो का आइना है जो करो पुद करोगी बहीं कर दो कुमारे साम द्याने करनो श्यमास कर दो मुझे माफ कर दो ये क्या कर गया मैंने ये क्या हो गया मुझे मैने कितनी कोशिटी मां बेडे का लग करने की क्या पूछ नहीं कि आइना सताया आपको मां अब मेही कभ मेह पीचे है मुझे माफ करदो मां काश ने अपने मंभी पापा की बातों में नहीं आती काश आज मुझे ये बिन दें इतना नहीं पड़ता अब मैंने जो तीच बोया है उसका फ़ल को मुझे भूग नहीं है कुशे बाव करना पाव कुशे में परविश्र सारे बंदवस्त हो गया फुल चंदन लकड़ी और सारे लोग आते ही होंगे प्लिस सब लोग आजाएए मुझे प्लिस स Canton dorm मुझे ऑ़के प्लिस से मुझे मुझे जो मा, मेरी मा, मा, मेरी मा, मा, मेरी मा इशर को मैंने देखा नहीं, देखा है तुम को मेरी मा मा खुली तु देखा तुम्हें मन्त पिलाई तुने मा, मा, मेरी मा मा, मेरी मा, मा, मेरी मा, मा, मेरी मा, मा मेरी मा, मेरी मा, मेरी मा ममता कसा गए आचे में तेरे तुने दिया है जीवन दाउ तु जो नहीं तो सोना है जीवन अब ना कट के ये दिन ये रात दुनिया में मा का दो जान कोई मा के सत बस कुछ पल के बात मा, मेरी मा, मेरी मा, मेरी मा मा मीरी मा मा मीरी मा मा मीरी मा हलो फ्रेंज्स, मैसेल्फ, फ्लिम डारेक्टर सिंग्धा मुखर जी आज ये कहानी में हमने देखा मा के साथ कुछ पल में कि अंबिका देवी को उनकी अंतिम यात्रा में जैसे चाहिए था पोते-पोतियों के साथ, उनके भव के साथ, बेटे के साथ, वो सब उनको मिल गया लेकिन बाकी जो बिध्धाश्रम के जो लोग हैं, जो बुजर्ग लोग हैं उनको क्या इतना इजद, इतना सम्मान, अंदिम यात्रा के वक्त मिल पाता है? नहीं क्योंके हम बच्चे जब भी बड़े हो जाते हैं, अपनी माबाप से सब कुछ ले लेते हैं उनकी धन, दौलत, प्रापटी, उनका खुनचूस उसके बच्चे लोग बड़े होते हैं और अपने माबाप को फिर विध्धाश्रम में धकिल देते हैं पुराने पढ़ने चर, पुराने कपड़े की तरह और बुरे माबाप असहाय कुछ कर भी नहीं पाते मेरी ये कहानी का एक ही मकसद है कि समाज में ये दिखाऊं कि हर माबाप को वो प्यार मिले, वो इज़त मिले आईए एक नहीं समाज की योजना करे, जहाँ पे हर माबाप को इज़त और प्यार मिलेगा हम कभी पूछते हैं अपने माबाप को कि उन्हें क्या चाहिए, जैसे कि अंबिका देवी रोते रोते इस दुनिया से चली गई, अपने बेटे को देख भी नहीं सकी मरने के बाद बेटा आके दो पल की बात करता है, तभी ये स्टोरी का नाम है मा के साथ कुछफ़, कुछफ़ कब? मा मर जाती है तब? ऐसा हमारे साथ कभी ना हो, हमारे घर में जो अनमूल खजाना है, हमारे मा और पापा, आए उन्हें धेल सारा प्यार दे और उनकी इज़द करें, नमश्कार इश्वर को मैंने देखा नहीं, देखा है तुमको मेरी माँ, आख खुली तो देखा तुझे, ममता पिलाई तुने मामा, मेरी माँ मा, मेरी माँ, मा, मेरी माँ, मा, मेरी माँ अनि मौल मा का प्यार जानी सारा संसा, गईने बादल की तरा सर के देती है साया, हसकी सब सर की माँ अनि मौल मा का प्यार जानी सारा संसा, गईने बादल की तरा सर के देती है साया, हसकी सब सर की माँ अनि मौल मा का प्यार संसार के लिए तुने जीवन दिया तेरी ममता प्रिच्छा तुने अंको दिया खुम्रिया पेर कर तेरी वालों मेरी तुरिया सुनाती हर दर्द भूलाती तेरी आचन मेरी मा अनि मौल मा का प्यार धर दी पितो इश्मर है कदमों में तेरी ये चन्नत दिया सपना सारा जीवन तुने हम को दिया खुद रोई मगर हामिरों ने ना दिया मुठी तेरी गुडी हो अनि मौल मा का प्यार जाने सारा संसार गने बादर की तरह सत्रिती सायां हसकी सब सिर्की हो अनि मौल मा का प्यार हाज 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 झाल झाल